बेटा तुम क्या लेकर आयो प्याज आलू चलो आब हमेने गिनकर देखते हैं इधर से रखो नहीं 11 बाबा 10 के बाद भूल गए Very good, अब मैं प्लस और माइनस का हिसाब बताती हूँ प्लस का मतलब क्या? जमा, किसी अदद को दूसरे अदद में मिलाने को जमा कहते हैं देखो ये दो प्याज हैं, इनमें मैंने 1, 2, 3 प्याज बढ़ा दिये अब बताओ यहाँ प्याज जुम्ला कितने हो गए? 1, 2, 3, 4, 5 addition, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? addition, add करने का मतलब है किसी अदद के साथ दूसरे अदद को जमा करना अभी इनकी तादार 5 हैं, अब इसमें 2 अदद और जमा कर देंगे तो कितना होगा? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 जिस तरह से हमने अदद को जमा किया, इसी तरह से हम लोग माइनस या तफरीक करना भी सीखेंगे इसे तफरीक कहते हैं, ये कितने है? 4 इसमें से 2 अदद निकाल लो या हटा दो, अब कितने बाकी है? 2 इस तरह अदद हटाने या निकालने को माइनस या तफरीक कहते हैं जैसे इन चीजों की तादा अच्छे है इसमें से मैंने एक अदद निकाल दिया अब गिंती करो वान टू थी फोर फाइफ वेरी गुड इसे क्या बोलते हैं माइनस करने या तफरीक करना नफी का हिसा नफी का हिसा शाबाज बेटा सही से किया तदेता ले